सो हेलो गाइस आप सबका दिल से स्वागत है इस वीडियो में। जो भी मेरे चैनल पर नया हो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। आज हम लोग इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि लाइव स्ट्रीम कैसी की जाती है, वो भी एकदम ईजीएस्ट वे में। आपको बस कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। जैसे कि आपको मालूम है लाइव स्ट्रीम्स के लिए कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि आपको एक फ़ोन चाहिए रहेगा, ठीक है? एक फ़ोन चाहिए रहेगा, एक डाटा केबल चाहिए रहेगा, ठीक है? आ, आप मैं मैं बोलता हूँ कि आप एक छोटी सी नोटबुक ले लीजिए और उसमें लिखते रहिए कि मतलब आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए। तो सिंपल सी बात है, सबसे पहली चीज़ हमको चाहिए मोबाइल, फिर उसके बाद चाहिए हमको एक डाटा केबल। ये एक ऑप्शनल चीज़ है, अगर आपको चाहिए तो ये आप एक ऑडियो कार्ड भी ले सकते हैं। ये है ई स्पोर्ट का एंट थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट मतलब क्योंकि देखो एक दो तीन तीन पॉइंट है इसमें, थ्री पॉइंट का ये यूएसबी ऑडियो कार्ड है। अगर ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए इस्तेमाल होता है ताकि मैं गेम का साउंड सुन सकूँ, लेकिन आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि अगर इसमें से थ्रू सुनो या फिर लैपटॉप के थ्रू सुनो, तो ये एक ऑप्शनल है, आपको चाहिए तो आप ये ले सकते हैं, वरना बेसिक चीज़ यही है, एक मोबाइल, एक डाटा केबल। बेसिक चीज़ आपको यही चाहिए, एक मोबाइल और एक डाटा केबल और एक लैपटॉप या फिर कंप्यूटर, और एक बेसिक सा ईयरफोन चाहिए रहेगा आपको, कोई भी थ्री ऐसी है, देखो three three M M three M M jack का रहता है, ये ये आपको चाहिए रहेगा एक ईयरफोन, ठीक है। तो तीन चीज बेसिक है, एक फोन, एक डाटा केबल और एक ईयरफोन, ये तीन चीज बेसिक तो आपको चाहिए, ठीक है। और कौन से कौन से सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करने हैं वो फिर मैं पहले बता देता हूँ। तो हम लोग बढ़ेंगे अपने लैपटॉप की तरफ। तो आप चलिए अब हम लोग अपने लैपटॉप की तरफ बढ़ते हैं। आप जो जो मैं करूंगा वैसे ही आप कॉपी करना, कुछ स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताऊंगा, आप चेकआउट करना। क्रोम पे गए हम लोग, क्रोम पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे हम लोग S C R A P Y Scrapy screen mirror करके लिखेंगे और एंटर दबा देंगे। जो सबसे पहला, जो सबसे पहली लिंक आई है ये G I T hub, Git hub, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। हम लोग क्लिक करेंगे, आपका कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आपको क्या करना है, सबसे लेटेस्ट वर्जन ऑफ स्क्रैपी आपको डाउनलोड करना है। सबसे लेटेस्ट, या ऐसे स्क्रॉल करोगे तो सबसे लेटेस्ट ये, ये Scrapy version 2.4 latest on March 3 ये आया है अपना। इस पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक किया, आपका कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। आपका ऐसा इंटरफेस आएगा, फिर हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे, scroll down, scroll down, scroll down, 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 down. ये दिख रहा है, ये A S S E T S H, ये सेवन आपके हैं। आपका कंप्यूटर क्या सपोर्ट करता है, ये देखो बिट्स लिखा है यहाँ पे, बिट विंडो वर्जन बिट 32 है या फिर 64 है। मेरा बिट 64 है, होपफुली आपका भी 64 होगा। तो आपको इस वाले पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपकी फाइल डाउनलोड होने लगेगी। अभी देखो मेरी फाइल ये डाउनलोड हो चुकी है। आपको फिर से क्रोम पे जाना है और दूसरे फोल्डर में आप एक नए फोल्डर में यहाँ पे लिखना है यहाँ पे लिख दीजिए S N D C P Y download S N D C P Y जो सबसे पहली लिंक आ रही है ना गिट हब ये भी आएगी। आपकी ये वाली लिंक आपको इस पर जाना है, क्लिक करना है। यहाँ पे वापस आपको ये वाला थोड़ा सा स्क्रॉल करके लिखा रहेगा releases S N D C P Y version one point one latest आप इस पे क्लिक करोगे, इस पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसा कुछ आउटपुट आ जाएगा। यहाँ पे असिस्ट करके लिखा है, यहाँ पे आपको ये वाला डाउनलोड करना है, जिप जिप डाउनलोड करना है, S N D C P Y version one point one zip. आप इसको क्लिक करो, एक क्लिक करो, लेफ्ट क्लिक, आपका फाइल डाउनलोड हो जाएगा। देखो मेरी दोनों फाइल डाउनलोड हो चुकी है। आपके दोनों फाइल जब जब डाउनलोड हो जाएंगे तो माई कंप्यूटर में जाएंगे आप, फिर उसके बाद कहाँ जाएंगे, यहाँ पे डाउनलोड्स में जाएंगे। जहाँ माई कंप्यूटर में जाओ, फिर इसके बाद डाउनलोड्स में जाओ, डाउनलोड्स में आपकी ये दोनों फाइल होंगी, ठीक है। एक S N D C P Y version one point one और एक Scrcpy window sixty four bit version two point four. ये आपका कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर है, ये आपका मोबाइल का सॉफ्टवेयर है। इसके बाद आपको काम किस चीज का है, इसके बाद आप मोबाइल लीजिए। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल से ये दिख रहा है आपको डाटा केबल, ये डाटा केबल दिख रहा होगा आपको, ये फोन दिख रहा है। फोन में क्या करना है, कुछ नहीं, बस आपको ये प्लग करना है डाटा केबल फोन में, यूएसबी मतलब लैपटॉप में लगा दीजिए सिंपली, तो कुछ नहीं। फिर उसके बाद आप जैसे ही आप ये अपना डाटा केबल मोबाइल में लगाएंगे और यहाँ पे लैपटॉप में दूसरा एंड इसका यहाँ पे लैपटॉप में लगा देंगे, आपको अपना ये दो दिख रहा होगा, ये S N D C P Y, S N D C P Y में आपको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट करना है, एक्सट्रैक्ट ऑल। इधर जैसे ही एक्सट्रैक्ट करेंगे तो ये आपका एक्सट्रैक्ट होकर ये ये फोल्डर खुल जाएगा ऑटोमेटिकली। आपको क्या करना है, वो पेस्ट कर देना है ये चीज। ये देखो, ये चीज हम करेंगे control plus all, control plus C करेंगे। फिर उसके बाद हमको अपने डिवाइस में जाना है। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपके सेटिंग्स में जाइए, आपको यूएसबी डीबगिंग ऑन करना पड़ेगा। आपको यूएसबी डीबगिंग कैसे ऑन करते हैं उसके बारे में बताता हूँ। यूएसबी डीबगिंग क्यों कैसे ऑन करते हैं, अबाउट फोन में जाइए, ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन, ऑपरेटिंग सिस्टम का इसको ऐसे सात बार क्लिक करोगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन आपका एनेबल हो जाएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पर जाइए सेटिंग्स में, सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे लिखिए यूएसबी, यूएसबी डीबगिंग करके ऑप्शन आ गया। यूएसबी डीबगिंग मेरा ऑन है, आप अपना ऑन करके अलाउ कर देना। फिर अलाउ करने के बाद ऊपर से स्क्रॉल करें, यहाँ पे करके फाइल ट्रांसफर अलाउ कर देंगे हम लोग। इसके बाद हम लोग को इसमें जाना है, जो एक्सट्रैक्ट किया था हम लोग ने, ठीक है, उसमें तीन जो फाइल्स हैं उनको control plus all, control plus C, control plus C करके ऐसे जाएंगे अपने पोको, मेरा पोको है तो पोको लिखा होगा आपका, Xiaomi या फिर कुछ भी हो डिवाइस, उस डिवाइस का नाम लिखा होगा, उसमें जाके यहाँ पे कोई भी फोल्डर में जाके उसको पेस्ट कर देंगे।
कोई भी फोल्डर में पेस्ट करने के बाद आपको मोबाइल में काम है, आप मोबाइल की स्क्रीन पे ध्यान दीजिएगा। आपको क्या करना है, बस पेस्ट करने के बाद कुछ नहीं, फाइल मैनेजर्स में जाइए, ये यहाँ पे स्टोरेज मोर मोर में जाऊँगा मैं, क्योंकि मेरा सिस्टम अपडेट होने के बाद ऐसे मोर में ऑप्शन आता है। आपको क्या करना है, फाइल मैनेजर में गए, वहाँ पे एपीके में क्लिक कर दीजिए। एपीके में क्लिक कर दीजिए तो S N D C P Y करके एक ऐप रहेगा, मतलब वो इंस्टॉल कर देना है। तो वहाँ पे ऐप्स में S N D C P Y करके एक ऐप आ जाएगा, जिसको आप इंस्टॉल करोगे और सिस्टम से आप अलाउ कर दोगे, ठीक है। तो S N D C P Y आपको ये दिख रहा होगा, ये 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 ऐप है अपना S N D C P Y, इसको बस इंस्टॉल करके छोड़ दो, कुछ नहीं करना है, इसको बस इंस्टॉल करके मोबाइल में छोड़ दो, ठीक है। आप जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल करोगे अपने मोबाइल में, फिर उसके बाद आपको बाकी काम होगा लैपटॉप में। तो मैं ये मोबाइल की स्क्रीन हटा देता हूँ, ये स्क्रीन पे है जहाँ पे ये इसको भी एक्सट्रैक्ट कर देंगे हम लोग, एक्सट्रैक्ट ऑल, ये S R P C P Y इसको भी एक्सट्रैक्ट कर देंगे तो एक ऐसा फोल्डर बन जाएगा। जैसे कि ये दो फोल्डर बन गए, ये दो जिप फाइल थे और ये दो हमारे फोल्डर बन गए। एक ये S N D C P Y ये हमारा ऐप के लिए है, मोबाइल के लिए, हाँ ये S R P C P Y ये हमारा विंडोज के लिए है। ऐसे करके फोल्डर हो जाएगा। तो कभी भी आपको स्क्रीन मिरर करनी है, कुछ नहीं, कभी भी बस मोबाइल, बस डाटा केबल कनेक्ट किया और लैपटॉप से कनेक्ट किया, फिर उसके बाद कंप्यूटर पे जाना है, या आपका जहाँ पे फोल्डर सेव होगा उस फोल्डर में यहाँ पे R P C P Y Windows sixty four bit ये वाला फोल्डर बन गया होगा, इस पे क्लिक करेंगे, अंदर क्लिक करेंगे, यहाँ पे S R P C P Y करके एक एप्लीकेशन होगा, उस पर राइट क्लिक करके रन एड एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे, फिर येस कर देंगे तो वो आ जाएगा और आपका स्क्रीन मिरर कास्ट हो जाएगा। स्क्रीन मिरर कास्ट हो गया, दिखाता हूँ मैं आपको, मेरा स्क्रीन मिरर कास्ट हो चुका है। स्क्रीन मिरर कास्ट होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। स्क्रीन मिरर कास्ट होने के बाद कोई डिले नहीं है, देखो कोई डिले नहीं है। जैसे ही आप गेम खोलते हो तो ऑटोमेटिकली गेम आ जाता है, देखिए अपने आप स्क्रीन वो टिल्ट हो जाती है। और फिर उसके बाद ये तो हो गया हमारा वीडियो कास्टिंग, हम लोग ने स्क्रीन मिरर कर दिया है, तो आपको समझ में आ गया होगा स्क्रीन मिरर कैसे करते हैं। इतना बेसिक है, अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमको INSTAGRAM पे डीएम कर सकते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट स्टेप हमारा होने वाला है ओबीएस पे। ओबीएस पे हम लोग गेम का साउंड कैसे लेके आए, तो हमको नेक्स्ट चीज रहेगा ओबीएस में। OBS is a very free software, आप बस ओबीएस क्रोम पे जाइए, ओबीएस डाउनलोड करके लिख दीजिए, मैं दिखाता हूँ आपको। बाय चांस अगर जिसको नहीं पता वो ऐसे कर सकता है। क्रोम में जाइए और वहां पे टाइप कीजिए OBS download, studio download, ठीक है। ये एक क्लिक करेंगे, हम क्या क्लिक करेंगे, जैसे पहला लिंक क्लिक करेंगे तो एक आ जाएगा। हमको करना है क्या, डाउनलोड, डाउनलोड इंस्टॉलर डाउनलोड करना है, ठीक है। इंस्टॉलर डाउनलोड करोगे और फिर एक सेटअप आएगा, उसको इंस्टॉल कर लेंगे। इतना तो बेसिक सबको मेरे को मालूम है कि आता ही होगा, ठीक है।
जैसे ही आप ओबीएस खोलोगे ना तो ऐसा कुछ आउटपुट दिखेगा आपको, आपके कुछ सीन्स क्रिएटेड होंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, प्लस दबाएँगे आप, प्लस दबाएँगे, यहाँ पे आपको गेम का कैप्चर करना है। तो हमको सबसे पहला ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करेंगे। हम क्या करेंगे, इसको क्लिक करने के बाद ओके दबा देंगे। ओके दबा देंगे तो आपको कुछ ऐसा आउटपुट दिखेगा। ऐसा आउटपुट दिखेगा तो आप यहाँ पे विंडोज में ऑप्शंस आएँगे ढेर सारे, बहुत सारे आएँगे। तो आपको क्या करना है, हमारा क्या था S R P C P Y, उसमें एक S R P C P Y dot E X C करके लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे ये लिखा है, हम लोग इसको क्लिक करेंगे, इसको क्लिक किया, ठीक है। तो हम लोग इसको क्लिक करने के बाद ओके करेंगे तो आपका गेम का ऑडियो ओबीएस कैप्चर करने लगेगा। क्या करना है फिर उसके बाद, आपका ये गेम खुला हुआ है, जस्ट इमेजिन, तो ठीक है, आपका ये गेम खुला हुआ है, आपका गेम की स्क्रीन कैप्चर हो गई, S N D C P Y जो स्क्रीन मिरर सॉफ्टवेयर है उससे आपकी स्क्रीन कैप्चर हो गई। और फिर उसके बाद हमने ओबीएस में जाके ऑडियो कैप्चर कर दिया, तो आपके दो काम हो गए, एक तो वीडियो कैप्चर हो गया और ऑडियो कैप्चर हो गई। आपका कुछ ऐसा आउटपुट दिखेगा जैसे कि मेरा दिख रहा होगा। सबसे पहले जैसे कि आप गेम की स्क्रीन कुछ ऐसे दिखेगी, आप नीचे ओवरले लगा सकते हैं, अपनी गेम की स्क्रीन आप एडजस्ट वगैरह भी कर सकते हैं। जैसे कि मोबाइल में करता हूँ, अपनी स्क्रीन की गेम ऐसे एडजस्ट कर लेंगे और यहाँ पे आप नीचे ओवरले भी लगा सकते हैं। तो ओवरले दिखा लगा सकते हैं नीचे की साइड जहाँ पे व्हाइट स्क्रीन दिख रही होगी आपको, ठीक है। हमने जैसे वीडियो कैप्चर हो गया, अब गेम का साउंड भी कैप्चर हो गया, तो गेम का साउंड भी आने लगा प्रॉपरली। कुछ भी क्लिक कर रहा हूँ गेम का साउंड आपको आ रहा होगा। तो हमारा वीडियो कैप्चर हो गया, ऑडियो कैप्चर हो गया। अब इसके बाद आप चाहे तो बेसिकली स्टार्ट स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। जैसे ही स्टार्ट स्ट्रीमिंग करोगे आप ऑनलाइन आ जाओगे, मतलब लाइव लाइव आ जाओगे। तो लेकिन आपको खुद को भी तो आवाज़ सुनना पड़ेगा कि हाँ भाई गेम का साउंड मुझे सुनाई दे, भाई बंदा लेफ्ट से आ रहा है या राइट से आ रहा है। तो उसके लिए हमको एक बेसिक सा एक बेसिक ईयरफोन चाहिए, जो कि मेरा एकदम लुटपुट हो गया है। ये मेरा ईयरफोन है, इस ईयरफोन को मैं कहाँ लगाऊंगा? ये ईयरफोन आप चाहिए तो लैपटॉप के पॉइंट पे लगा सकते हैं, तो आपको गेम का साउंड सुनाई देगा, ठीक है। इससे तो मैं इसके लिए वही बोल रहा था, ये ऑप्शनल चीज है ना, तो मैं इसको क्या करता हूँ, अपने यूएसबी लैपटॉप में इसको कनेक्ट कर देता हूँ। कनेक्ट करने के बाद ये ग्रीन वाला पोर्ट दिख रहा है ना, मेरे को क्या करना है, मैं तो मेरा पास तो ये माइक है, तो मेरे को स्ट्रीमिंग पे जो मेरी ऑडियो जाएगी वो इसके थ्रू जाती है। लेकिन मेरे को तो स्ट्रीम, आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हो कि आपकी स्ट्रीमिंग पे जो ऑडियो जा रही है वो जा रही है ऑडियो, तो इस माइक से ही जाए और मेरे को गेम भी इसी से सुनाई दे, तो आपको ऐसा कार्ड जरूरत नहीं है। लेकिन ये ऑप्शनल होता है ये, क्योंकि इसमें सप्रेसर रहता है जो ऑडियो को नॉइस कैंसिल कर देता है, मतलब नॉइस कैंसिलेशन कर देता है, मतलब मेरा पंखा चल रहा है, ये चल रहा है, तो अगर मैं बाय चांस इसका माइक यूज कर रहा हूँ, तो ये ईयरफोन का माइक यूज कर रहा हूँ, तो मेरे को ये चाहिए। मेरे को स्ट्रीमिंग में मतलब इन गेम माइक तो आप बात नहीं कर सकते, सिंपल सी बात है, क्योंकि इसमें कोई अडेप्टर सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। आपको बस इतना हो रहा है कि गेम का स्क्रीन मिरर हो रहा है और ऑडियो कैप्चर हो रहा है, और आपको सुन ईयरफोन के थ्रू मैं गेम का ऑडियो सुन रहा हूँ कि बंदा लेफ्ट से आ रहा है, राइट से आ रहा है, ठीक है। इतना बेसिक है। अगर अगर आपको साथ ही साथ स्ट्रीमिंग पे बात करनी है, मतलब ऑडियंस कोई चैट कर रही है तो उससे बात करनी है तो, और इसी का माइक यूज करना है, ऐसा कोई माइक नहीं है, इसी यही माइक यूज करना है, तो आपको ऐसा कार्ड जरूरत पड़ेगा ताकि पंखे की आवाज ना आए, ऐसा ऐसा करके, ठीक है। तो इसको हम लोग लगाएंगे लैपटॉप में। लैपटॉप में लगाने के बाद ये चीज है, इसमें तीन पोर्ट हैं, ई स्पोर्ट एंड ई स्पोर्ट का ये साउंड कार्ड है, ये अमेज़न पे मिल जाएगा, ठीक है। इसमें तीन पोर्ट रहते हैं, एक रहता है, सबसे पहला पोर्ट रहता है ये रेड कलर का जो पोर्ट है इसमें, वो है सिर्फ और सिर्फ माइक के लिए। माइक बोले तो ऐसा कुछ माइक मतलब मेरे को सिर्फ बोलना है, सुनना नहीं है, सिर्फ बोलना है। और दूसरा स्लॉट जो मिडल वाला ब्लैक स्लॉट रहता है इसमें, वो रहता है मेरे को बोलना भी है और सुनना भी है, मतलब मेरे को ऑडियंस से बात भी करनी है और गेम का साउंड भी सुनना है। और ये तीसरा जो ग्रीन वाला रहता है, भाई मेरे को ऑडियंस से बात नहीं करनी है, मेरे पास एक्स्ट्रा माइक है, मैं ऑडियंस से उससे बात करूंगा, और मेरे को बस लेकिन गेम का साउंड सुनना है तो मैं ग्रीन वाले में लगाऊंगा, क्योंकि मेरे को गेम का साउंड सुनना है, ऑडियंस से तो मैं इससे बात कर लूंगा, ठीक है। तो आप तीसरे में लगा, माइक नहीं है आपके पास एक्स्ट्रा तो आप बीच वाले में लगाएंगे, जहां पे मैं ऑडियंस से भी बात करूंगा और प्लस गेम का साउंड भी सुनूंगा। तो मैंने इसको बीच में लगा दिया, लेकिन मैं क्या करूंगा, मेरे पास माइक है तो मैं बीच में नहीं लगा रहा, मैं इसको ग्रीन वाले में लगाऊंगा क्योंकि मेरे को सिर्फ और सिर्फ गेम का साउंड सुनना है। अब जितना भी ऑडियो जाएगा वो लैपटॉप के स्पीकर से नहीं आएगा, क्योंकि मैंने साउंड कार्ड लगा दिया है, तो साउंड कार्ड लगाने और ईयरफोन भी लगा दिया है, तो मतलब जो भी साउंड आ रहा होगा, मैं इसमें जो क्लिक कर रहा हूँ, देखो ऐसे क्लिक कर रहा हूँ, वो मेरे को ईयरफोन में सुनाई दे रहा है। ईयरफोन में सुनाई देगा तो मेरे को पूरा मालूम पड़ेगा बंदा लेफ्ट से आ रहा है, राइट से आ रहा है। और आपको डाउट है कि मतलब अगर मैं डायरेक्ट मोबाइल में नहीं लगा रहा तो क्वालिटी साउंड जो मैं सुन रहा हूँ गेम की, लेफ्ट राइट बंदा जो आ रहा है उसकी क्वालिटी कम ज्यादा तो नहीं होगी? तो उसका आंसर है नहीं, हमारी ऑडियो कम नहीं होगी बिल्कुल भी। डायरेक्ट ऐसा मोबाइल में लगाते हैं ईयरफोन, उस वैसे साउंड आता है ना, वैसे ही सेम साउंड इसमें से भी आएगा आपको। मतलब जैसा एक जैसे ही उसमें गेम में साउंड आया वैसे ही आपको भी सुनाई देगा, डिले का कोई वो नहीं बात है, ठीक है, इसमें कुछ डिले नहीं होता है। तो सिंपल सी बात है, आपका क्या हो गया गेम कैप्चर, आपका साउंड कैप्चर ओबीएस में क्या करना है, प्लस करके वहां पे ऑडियो कैप्चर करना है, कैसे करना है वो मैंने बताया। फिर उसके बाद अगर आपको गेम की आवाज सुननी है तो आपको कुछ ऐसा चाहिए तो वो भी यूज कर सकते हैं, वरना डायरेक्ट लैपटॉप या कंप्यूटर में लगा लीजिए अपना ईयरफोन, तो आपको गेम की आवाज सुनाई दे देगी।
और गेम पे अगर आपको इसी का माइक यूज करना है तो फिर उसके लिए मैं अभी बताता हूँ कैसे करते हैं इसका माइक यूज, वरना आप ऐसा माइक भी यूज कर सकते हैं। तो आपको अभी क्या हो गया, गेम कैप्चर हो गया, गेम का ऑडियो कैप्चर हो गया, आपको गेम की आवाज भी सुनाई दे गई। अब क्या करना है, अब क्या बचा, ऑडियंस से बात करना है, ठीक है। सिंपल सी बात है, ऑडियंस से मैं इससे बात करता हूँ। तो आप स्क्रीन पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन है, मैं आपको ओबीएस में दिखाता हूँ। रुको थोड़ा फंस गया, ओबीएस में दिखाता हूँ आपको, प्रॉपरली दिखेगा, क्वालिटी अच्छी आएगी, कोई नहीं, ठीक है। ये अपना स्क्रीन का स्क्रीन है ओबीएस की, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जाता हूँ मैं, प्लस दबाता हूँ, यहाँ पे ऑडियो इनपुट कैप्चर करके लिखा होगा सेकंड ऑप्शन, मैं और पास ले आता हूँ, ये ऐसे ऑडियो इनपुट कैप्चर करके लिखा होगा, ठीक है। आपको इस पे क्लिक करना है, आपको एक ऐसा ऑप्शन आ जाएगा ऑडियो इनपुट कैप्चर। आपको इसको कुछ भी नेम दे सकते हो, मैं अभी यही रखने वाला हूँ ऑडियो इनपुट कैप्चर, इसको अलाउ करूंगा। इसको मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक ऑप्शन रहेगा डिवाइस डिफॉल्ट है, अभी मेरे को किससे बात करनी है, माइक्रोफोन, रियलटेक ऑडियो, ये हमारा डायरेक्ट लैपटॉप या फिर पीसी का ऑडियो रहेगा। मतलब मैंने अगर, मैंने जैसे बताया ना, आप पीसी में अगर लगाएगा तो पीसी में आपने लगाया, आप ऑडियंस से बात करना चाहते हो, अगर आपने पीसी में लगाया है तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और ओके दबा देना है। लेकिन मैं माइक यूज कर रहा, फिफाइन, फीफाइन ये माइक जो मेरा माइक्रोफोन ये रखा है, इसका मैं इसके थ्रू बात करना चाहता हूँ तो मैं सेकंड ऑप्शन यूज करूंगा। या फिर आपने कोई साउंड कार्ड लगाया है जिसके थ्रू आप बात करना चाहते हो, जैसे कि मैंने बताया ना, ये वाला थर्ड ऑप्शन उसी के लिए रहता है, जब मैं क्लिक करके दिखाता हूँ, ये थर्ड ऑप्शन यूएसबी का इसी के लिए साउंड कार्ड का नाम है। ये साउंड कार्ड अगर मेरे को इसी से बात करनी है, अगर आपने लैपटॉप में माइक्रोफोन नहीं लगाया है, आपने इसमें लगाया है, तो आपको साउंड कार्ड में यूएसबी में थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। थर्ड, थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करते ही आप जो भी बात कर रहे हो वो ऑडियंस तक जाएगी इस साउंड कार्ड के थ्रू करना पड़ेगा। लेकिन मैं क्या करूंगा, मैं फिन करूंगा क्योंकि मेरे को ऑडियंस से इससे बात करनी है और मैंने थर्ड ऑप्शन में लगाया है जिसमें बस सिर्फ और सिर्फ मेरे को गेम का साउंड सुनाई देगा, अपना गेम ऐसा दिखेगा। अब क्या हो गया, सिंपल सी बात है, हमारा गेम कैप्चर हो गया है, गेम का ऑडियो कैप्चर हो गया है, गेम का ऑडियो मैं सुन पा रहा हूं मैंने क्योंकि अपना ये साउंड कार्ड में लगाया है और इसको लैपटॉप से थ्रू कनेक्ट कर दिया था, तो मैं गेम का ऑडियो सुन पा रहा हूँ, जो भी आ रहा है गेम का ऑडियो प्रॉपरली। और जो मैं बात कर रहा हूँ वो मेरा माइक से आ रहा है क्योंकि मैंने माइक की सेटिंग लगाई है। आपको क-, ईयर, अगर ईयरफोन है तो ईयरफोन की क्या सेटिंग लगानी है वो मैंने बताया है। I am sorry for वो छोटी स्क्रीन, लेकिन I am really sorry. आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे को डीएम पे INSTAGRAM पे, अ, कर सकते हैं, INSTAGRAM पे डीएम, मैं आपको सारी डिटेल्स बता दूंगा, या फिर आप कमेंट्स कर दीजिए, आपके हर कमेंट्स का मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इतना सब, ये सब बेसिक है। आप अब क्या हो गया, हमको बस क्या चाहिए था, गेम्स कैप्चर करना था, वो मैंने करवा दिया।
गेम का ऑडियो कैप्चर करना था वो मैंने करवा दिया, आपको ऑडियंस से बात करना था वो मैंने करवा दिया। आपके पास माइक है तो ऑडियंस इससे बात करेगा या फिर इससे बात करोगे, दोनों में से कोई एक से ऑडियंस से बात हो जाएगी, ऑडियंस से बात भी हो गई। और आपको गेम का साउंड तो सुनना ही पड़ेगा ना ब्रो, तो गेम का साउंड भी सुन लिया क्योंकि मैंने इसको इसमें लगा के गेम का ऑडियो सुन लिया या फिर लैपटॉप में लगा के गेम का ऑडियो सुन लिया, कैसे भी लगाओ, कोई कहीं पे भी लगाओ, बस ऑडियो सुनना आना चाहिए, बस सिंपल सी बात है। आपको गेम कैप्चर हो गया, ऑडियो कैप्चर हो गया, ऑडियंस से बात कर ली, आपको गेम साउंड भी आ गया। ऑडियो कार्ड सिर्फ और सिर्फ इसलिए चाहिए क्योंकि मैं इसका माइक यूज कर रहा हूँ। अगर इसका माइक यूज कर रहा हूँ तो इसमें ऑलरेडी फिल्टर्स होते हैं और ओबीएस में आप फिल्टर ऐड अप कर सकते हो। और किसी को कुछ डाउट हो तो वो मेरे से पूछ सकता है। चलिए, तो यही बेसिक सा था, बेसिक बहुत बेसिक है ये, मतलब कोई भी डाउट हो Live stream कैसे की जाती है, यही एक बेसिक वे है, बहुत इजी और फ्री वे। मतलब कोई भी सॉफ्टवेयर इसमें पेड नहीं है जितना भी है, बस कोई भी बस एक्सेसरीज कुछ है जो एडिशनल आपको अगर यूज करने, जैसे कि साउंड कार्ड वगैरह, जैसे कि ये साउंड कार्ड ये कुछ सेवन हंड्रेड रुपीज़ का आता है, मैंने सेवन हंड्रेड का लिया था। आपको सौ रुपये के साउंड कार्ड भी मिलेंगे, हज़ार रुपये के साउंड कार्ड भी मिलेंगे, डिफरेंट मिलेंगे, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन ये वाला साउंड कार्ड है। इसमें आप ऑडियो यहाँ से कंट्रोल भी कर सकते हो। Very good sound card. Audio audience तक कितनी जा रही है और मैं कितनी सुन पा रहा हूँ वो मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, इसलिए मेरे को ये, ये वाला एंट स्पोर्ट का ऑडियो कार्ड बहुत अच्छा लगता है। तो गाइज होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर करना। और कोई भी डाउट हो ना तो मुझसे बेझिझक कमेंट्स में पूछ लेना या फिर INSTAGRAM पे मेरे को डीएम कर सकते हो, ठीक है। Thank you very much, bye bye.